ध्यान दीजिएगा दोस्तों, जो ITI से रिलेटेड जो तैयारी कर रहे हैं, देखिएगा उसके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी निकल कर आते हुए दिखाई दे रहा है। देखिएगा रेलवे की तरफ से वैकेंसी आते हुए दिखाई दे रहा है। यहाँ पे देखेंगे तो एमपी मेट्रो रेल की तरफ से वैकेंसी आते हुए दिखाई दे रहा है। देखिएगा उसमें क्या क्या क्राइटेरिया उसके बारे में थोड़ा बहुत जानते हैं और जो मेन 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 जो एडवर्टाइजमेंट में पॉइंट दिया हुआ है उसके ऊपर में चर्चा करते हैं। चलिए आइए फटाफट, जो वीडियो पे न्यू है लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें ताकि हर तरह का नोटिफिकेशन आपको मोबाइल पे मिलता रहे। ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे बता दें तो जो ये जो फॉर्म भरा जाना है, देखिएगा इकतीस तारीख से फॉर्म भरा जाना शुरू होगा, इकतीस जुलाई से फॉर्म भरा जाना शुरू होगा और इकतीस अगस्त तक यह फॉर्म भरा जाना होगा। ध्यान से देखिएगा, इकतीस तारीख से फॉर्म भरा जाना है। ये जो वैकेंसी निकला हुआ है, यहाँ पे बात करें तो जनरल ओबीसी के लिए पाँच सौ नब्बे रुपये फ़ी रखा गया है। ध्यान से सुनिएगा, जनरल ओबीसी के लिए पाँच सौ नब्बे रुपये का फ़ी रखा गया है। उसके अलावा अगर आप S T S C E W S से बिलोंग करते हैं, कहाँ से, मध्य प्रदेश से, तो आपको जो है कितना रुपये देना है, दो सौ पंचानवे रुपये का फ़ी देना है। एज का बात करें तो अठारह से अट्ठाईस साल के ये बीच में एज रखा गया। उसके अलावा बात करें एक जुलाई दो हज़ार तेईस से जो है एज का काउंट किया जाएगा, चाहे मिनिमम हो या फिर मैक्सिमम एज हो, अट्ठाईस साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और मिनिमम जो है एक जुलाई दो हज़ार तेईस से अठारह से कम नहीं होना चाहिए। देखिएगा टोटल अट्ठासी सीट निकला है, इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा। टोटल जो सीट निकला हुआ है अट्ठासी सीट निकला हुआ है। और यहाँ पे बात करें तो एग्ज़ाम जो है टोटल 120 नंबर का एग्ज़ाम होना है और दो घंटे का आपको समय दिया जाएगा। और ये जो एग्ज़ाम होना है C B T C B T based exam होगा, ऑनलाइन एग्ज़ाम होना है। इसके अलावा बात करें तो देखिएगा सिलेबस प्रॉपर मेंशन नहीं किया गया है, किस सेक्शन से कितना क्वेश्चन पूछा जाएगा। अगर आप फर्दर आप इससे रिलेटेड अगर कोई जो है एडवर्टाइजमेंट दोबारा आता है यहाँ पे एमपी मेट्रो रेल की तरफ से, मैं आपको ज़रूर जो है वीडियो बनाकर अपडेट कर दूंगा। जो बोला गया है क्वेश्चन दो ही लैंग्वेज में रहेंगे, या फिर हिंदी या फिर इंग्लिश में, दो लैंग्वेज में क्वेश्चन रहने वाला है और वन बाय फोर का नेगेटिव रहने वाला है। यहाँ पे एज रिलैक्सेशन का बात करें तो S T S C O B C, अगर आप एम पी, आप एम पी का अगर आपके पास डोमिसाइल है तो आपको पाँच साल का छूट मिलेगा। इसके अलावा पी डब्ल्यू डी को दस साल, वोमेन को दस साल, अगर आप S C S T O B C N C L के वोमेन हैं तो आपको पंद्रह साल का छूट मिलने वाला है। आगे बात कर लें तो देख लें, देखेंगे, देखिएगा सुपरवाइज़र का पोस्ट मैं लिख रखा हूँ। यहाँ पे देखिएगा दो चीज़ आपको दिखेगा, एक है हॉरिजॉन्टल और एक है वर्टिकल। देखिएगा हॉरिजॉन्टल अगर आप रिजर्वेशन का बात करें तो हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन मतलब ये हुआ कि उसका जो है कट ऑफ कहीं से कहीं चला जाए, देखिएगा उसमें आपको क्रॉस नहीं किया जाएगा, यानी कि आप उसमें नहीं जा सकते हैं। हॉरिजॉन्टल जो है प्रॉपर आपको जो है अलग कर दिया गया, यानी कि उसमें जो है ओमेन ही लड़ेंगे, पीडब्ल्यूडी ही लड़ेंगे, समझ गए होंगे मेरे हिसाब से। अगर इसके ऊपर में आप वीडियो चाहते हैं तो मैं प्रॉपर इसके ऊपर में भी वीडियो बता दूंगा, हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन और वर्टिकल रिजर्वेशन में क्या प्रॉपर अंतर है। इसके अलावा देखिएगा सुपरवाइजर पोस्ट के लिए बात करें तो बैचलर डिग्री या फिर diploma, अगर आप किसी भी ट्रेड से इंजीनियरिंग किए हैं या फिर B.sc किसी भी जो है ट्रेड या फिर मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री किसी से किए हैं तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल होइएगा। इसके अलावा बात करें तो इसमें दो एग्जाम होना है, पहला एग्जाम आपको पास होना है और सेकेंड एग्जाम जो है आपको साइको देना होगा। साइको में जो है साइको देना है। उसके अलावा बात करें तो इसका जो मेरिट बनेगा, इसका जो मेरिट बनने वाला है मैं आपको बता दूं, जो इसका जो मेरिट बनेगा तीस सत्तर परसेंट वेटेज जो है सी बी टी वन का और सी बी ए टी का जो है तीस परसेंट का वेटेज मिला के जो है कुल इसमें जो है मेरिट बनने वाला है। इसके अलावा बात करें तो देखिएगा, उसके अलावा मैं ITI का मेनली ट्रेड का बात कर लेता हूँ। देखिएगा maintaining and signalling tele rolling track के बात करें तो यहाँ पे देखिएगा दस सीट रखा गया और मैं हॉरिजेंटल का बात नहीं करूँगा, मैं वर्टिकल का बात करूँगा। ITI प्लस टेंथ का आपको डिग्री खोज रहा है। इसमें देखिएगा किस ट्रेड के स्टूडेंट अप्लाई कर पाएंगे, इलेक्ट्रीशियन का, इलेक्ट्रॉनिक्स का, इसके अलावा मैकेनिक्स का, फिटर्स और रेफ्रिजरेटर एंड एसी मशीन का स्टूडेंट इसमें अप्लाई कर, कर पाएंगे। इसके अलावा बात करें तो मेंटेनर ट्रैक्शन का बात करें तो इसमें नो पोस्ट टोटल रखा गया है। इसमें जो है tenth plus ITI same रहेगा, electrician, electronics, mechanics, fitter, refrigerator and AC machine के स्टूडेंट इसमें अप्लाई कर पाएंगे। अब मेंटेनर का बात करें तो यहाँ पे देखिएगा पंद्रह सीट रखा गया है। इसके अलावा बात करें ITI सिर्फ और सिर्फ इसमें ट्रेड जो है फिटर के स्टूडेंट अप्लाई कर पाएंगे। ध्यान से एक बार फिर सुन लीजिएगा, मेंटेनर में जो है इसमें कुल मिलाकर पंद्रह सीट है, टेंथ प्लस ITI में सिर्फ और सिर्फ जो है फिटर के स्टूडेंट अप्लाई कर पाएंगे। और एक और पोस्ट है ITI का, देखिएगा मेंटेनर का वर्क्स का, इसमें देखिएगा तीन सीट रखा गया, इसमें भी ITI ओनली फिटर के लिए ये एलिजिबल हो जाएंगे। कुछ लोग बोलेंगे S C V T, N C V T है, देखिएगा दोनों में से कोई भी अगर आपका है तो आप जो है इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। उसके अलावा बात करें तो देखिएगा इसमें जो है सिर्फ और सिर्फ एक एग्ज़ाम होना है और उसके बाद जो है आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना है और मेरिट होना है, इसमें कोई भी डबल एग्ज़ाम नहीं होना है। आपको फॉर्म कहाँ से अप्लाई करना है, W W W dot M P metro rail dot com पर जाके आप एडवर्टाइजमेंट को भी डाउनलोड कर सकते हैं और जो है फॉर्म को भी अप्लाई इकतीस जुलाई से कर सकते हैं। I hope आपको जो है कि पूरा का पूरा जो है इन्फॉर्मेशन जो इम्पोर्टेंट पॉइंट था मैं आपको डिस्कस कर दिया हूँ। Bye bye, take care, have a nice day. Video कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।